कैसे हैं आप सब? मैं Rudresh Pandey और आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का जो अपना टॉपिक है वो है हेल्थ डिसीज़, यानी हेल्थ और उससे जुड़ी हुई डिसीज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने 40 क्वेश्चंस का एक बड़ा टॉपिक लिया है और इस टॉपिक में आपको वो सभी क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो छोटे-छोटे एनुअल एग्जाम्स टेंथ एवं ट्वेल्थ, इसके अलावा कंपटीशन एग्जाम्स में भी पूछे जाने वाले हेल्थ और डिसीज दोनों से संबंधित जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपको यहाँ पर आसानी से मिल जाएंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, वीडियो मिस नहीं करिएगा और अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है, तो पहला जो क्वेश्चन है वो है किन बीमारियों के लिए डीपीटी का टीका लगाया जाता है। तो यहाँ पर कौन-कौन सी बीमारी होती हैं जिनके लिए डीपीटी यूज किया जाता है, टीका जो है वो लगाया जाता है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला हमारा है वो है काली खांसी, दूसरा है डिप्थीरिया और तीसरा है टेटनस। तीन ऑप्शन दिए हैं, काली खांसी, डिप्थीरिया और टेटनस, जिसके लिए हमें डीपीटी का टीका जो है लगाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है पीलिया होता है, पीलिया हमें किस कारण से होता है? तो वो होता है दूषित जल और भोजन से, यानी कि दूषित जल का यूज करना और भोजन का यूज करना, है ना, फूड खाना, जिसके कारण हमें जॉन्डिस या पीलिया होता है। थर्ड पॉइंट है हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है vitamin B twelve. Third question है, अस्थमा बीमारी है, अस्थमा किस रोग की बीमारी है? तो श्वास की, इसे श्वास की बीमारी कहा जाता है, सांस या श्वास। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इस बीमारी की दवाई सिनकोना नामक पेड़ की छाल से बनती है। इस बीमारी को दूर करने के लिए तालाबों, जलाशयों में मछलियां पाली जाती हैं। यह बीमारी क्या हो सकती है? तो यहाँ पर जो इस बीमारी को दूर करने के लिए होता है वो है हमारा गंबूसिया, जो मछलियाँ पाली जाती हैं वो होती है मलेरिया, जिसको हमें तालाबों में मछलियों को पालना पड़ता है। और इसकी जो दवाई होती है वो एक सिनकोना, यहाँ पर भी एक आईएमपी क्वेश्चन बनता है, कई बार पेड़ का नाम पूछ लिया जाता है। पेड़ का नाम क्या है? तो पेड़ का नाम है सिनकोना नामक पेड़ की छाल का यूज किया जाता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, डाउट क्लियर हुआ। तो सिनकोना नामक पेड़ है और उसके बाद मलेरिया की जो है बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूखा रोग किसकी कमी से होने वाला प्रमुख रोग है? सूखा रोग जिसमें स्थिति जो है सूखने जैसी समझ में आने लगती है, बच्चा हो या वयस्क हो, सूखा सूखा सा, मांस की बिल्कुल कमी, इस तरीके से जो है लक्षण दिखाई देते हैं। तो ये किसकी कमी से होता है? कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन। यहाँ पर बनने वाले दो आंसर हैं, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन, जिसकी कमी से सूखा रोग होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यह रोग मक्खियों के द्वारा फैलता है और इस रोग में पतले दस्त होते हैं और खून भी आता है। यह रोग क्या है? तो यह रोग का नाम है दोस्तों पैसेज, पैचिस। जो रोग है वो है पैचिस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक व्यक्ति दंत चिकित्सक से अपने दांतों में दर्द निवारक के लिए सुझाव माँगता है तो चिकित्सक व्यक्ति को किस प्रकार के फल खाने का सुझाव देगा? तो यहाँ पर जो है डॉक्टर जो होता है वो ऐसे व्यक्ति को जिसमें, जिसके दांतों में दर्द होता है उसे कौन से फ्रूट्स खाने का बोलेगा? तो खट्टे और गूदेदार फल, जिसमें ज़्यादा भरा हुआ आंतरिक भाग होता है और जो खट्टे होते हैं, ऐसे फल खाने का सुझाव देता है। आईएमपी प्रश्न था ये भी हमारा। अधिकांशतः ऐसे क्वेश्चंस बड़े-बड़े एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, जिसे हम एक सोचकर भी ऐसे आंसर नहीं दे सकते कि खट्टी चीज़ खाने से दांतों का दर्द निवारक सही हो सकता है। ये क्वेश्चंस थोड़े से अलग हैं, ध्यान दीजिएगा। ऐसे क्वेश्चंस आईएमपी हैं, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ऐसे एग्जाम्स में जो मेडिकल से जुड़े हों, कंपटीशन एग्जाम सभी प्रकार के, उन सब में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि गाँव में किसी महिला के गले की ग्रंथि में असाध्य रूप से वृद्धि हो रही है तो उस महिला में किस तत्व की कमी है? यदि गाँव में, यहाँ पे एक क्वेश्चन को घुमाने के लिए ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ गाँव में किसी महिला के गले की ग्रंथि की बात की गई है, मतलब महिला गाँव सिर्फ घुमाने के लिए लिखा है, सीधा सा क्वेश्चन है कि गले की ग्रंथि में असाध्य रूप से वृद्धि होना किस तत्व की कमी मानी गई है, तो वो जो सही आंसर है वो है आयोडीन। इस तरीके के आंसर हमें घुमाने के लिए दिए जाते हैं जिससे बच्चा भ्रमित हो, कंफ्यूज हो, तो आयोडीन सही आंसर है। ऐसे क्वेश्चंस भी ट्वेल्थ बायो, ट्वेल्थ बायोलॉजी जो है हमारा सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट में पूछे जाने वाला महत्वपूर्ण पॉइंट है, क्वेश्चन था, ध्यान दीजिएगा आप सभी। 2007 में ये question PMT pre medical test में पूछा गया था। ध्यान दीजिए दोस्तों, प्री मेडिकल टेस्ट 2007 में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन ज़्यादा बड़ा नहीं है पर समझने के हिसाब से थोड़ा सा अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम, किस मतलब सॉरी निम्न में से जीवाणु जनित रोग है, ऐसा कौन सा रोग है जो जीवाणु से जनित है? तो पहला जो है वो है कोढ़, दूसरा निमोनिया और तीसरा तपेदिक, जो जीवाणु जनित रोग कहलाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अगर किसी के भोजन में कार्बोहाइड्रेट और वसा की अधिकता होगी तो उसको हो सकता है। भाई यदि आप ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट और वसा की मात्रा लोगे भोजन में तो मोटे हो जाओगे आप, सीधी सी कॉमन सेंस की बात है, मोटापा बढ़ेगा, मोटे हो जाओगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वसा की कमी से होने वाले रोग का प्रमुख लक्षण कौन सा है? यदि किसी व्यक्ति को वसा की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है तो कौन सा ऐसा लक्षण दिखाई देगा? तो हार्मोनल असंतुलन, उसके जो बॉडी हार्मोन है वो असंतुलित होंगे। ग्रोथ करने में समझ में आएगा, नाखूनों का बढ़ना समझ में आएगा, और भी अनेकों ऐसे <clears throat> इंटरनल हार्मोन्स हैं जो ग्रोथ नहीं करेंगे तो बॉडी में रिएक्शन समझ में आएगा, ठीक है? जिसके माध्यम से हम समझ लेंगे कि वसा की कमी बॉडी में होने लगी है, ऑयल की कमी होने लगी है, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दूध से प्राप्त प्रोटीन बहुत सारे कार्यों से मिलकर बना होता है, यह इकाइयाँ क्या कहलाती हैं? तो दूध से प्राप्त प्रोटीन जो होता है वो अमीनो एसिड, अमीनो अम्ल से मिलकर बना होता है, यह इकाइयाँ अमीनो एसिड कहलाती हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा रोग विटामिन की कमी से नहीं होता? ऐसा कौन सा रोग है जो विटामिन की कमी से नहीं होता? तो हैजा, जो कि विटामिन सी की कमी से नहीं होता है ऐसा रोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति के मसूड़ों से खून आता है, उसके मांसपेशियों और जोड़ों में भी दर्द रहता है, उसको डॉक्टर रसीले खट्टे फल, अमरूद, आंवला आदि खाने की सलाह देता है। वह व्यक्ति किस बीमारी से ग्रसित है? फ्रेंड्स, मैंने अभी आपको ऊपर दिखाया था, एक क्वेश्चन था हमारा पहला जो सेशन निकल चुका है उसमें क्वेश्चन था, तो वहाँ पे बताया गया था खट्टे और गूदेदार फलों को खाना बताया था डॉक्टर ने। यहाँ पे डॉक्टर बता रहा है कि इस तरीके से फल खाते हैं तो बीमारी कौन सी ग्रसित होती है। तो यहाँ पर जो है विटामिन बी, या जिसे हम बेरी बेरी के नाम से भी जानते हैं, उसका नाम है विटामिन बी से होने वाली डिसीज का बेरी बेरी। तो विटामिन बी की कमी जब हो जाती है व्यक्ति को तो उसे मसूड़ों से खून आता है, मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द होता है और उसे डॉक्टर खट्टे और रसीले फलों को खाने के लिए सलाह देता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक मनुष्य को भोजन में केवल दूध, अंडे तथा रोटी दी जाए तो वह सामान्यतः रोगी किस चीज़ का होगा? भाई उसे यदि अपन दूध देंगे तो प्रोटीन भरपूर मात्रा में मिलेगा, स्टार्च मिलेगा, और जो कमी होगी वो होगी स्कर्वी, विटामिन सी। तो विटामिन सी यानी खट्टे पदार्थों के उसके वजन में पर्याप्त मात्रा में कमी हो जाएगी और उसे स्कर्वी रोग का जो है शिकार माना जाएगा। ऐसे क्वेश्चंस दोस्तों घुमा के पूछे जाने वाले कई बार हमारे रेलवे के एग्जाम में, C H C L exams में, कॉम्पिटिशन्स एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको भ्रमित नहीं होना है, परेशान नहीं होना है, क्वेश्चन को बड़े आसानी से समझना है कि हमें किस किस चीज़ की कमी यहाँ पर समझ में आ रही है। भोजन में दूध भी मिल रहा है और अंडे मिल रहे हैं और रोटी दी जा रही है, यानी प्रोटीन तो पूरी मात्रा से भरपूर है। अब सामान्यतः हमें ज़्यादा आवश्यकता होती है इन सब के साथ साथ बराबर मात्रा में, वो होती है विटामिन सी की। खट्टे पदार्थ भी हम दिन में कई बार यूज करते हैं, टमाटर के रूप में भी कर लेते हैं, अचार के रूप में भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ विटामिन सी का हमें कोई भी मात्रा, सब्जी यदि यहाँ पर लिखा होता तो हम थोड़ा सा ऑप्शन था हमारे पास कि शायद इसका भी ना हो, लेकिन सब्जी नहीं है तो यहाँ पर सीधा सा ऑप्शन है विटामिन सी। ध्यान दीजिएगा। तो ऐसे जो क्वेश्चंस हैं रेलवे में, एसएससी में, एच सी एच सी एल में, ऐसे एग्जाम्स में पूछे जाने वाला महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न में से किसकी सर्वाधिक आवश्यकता होती है? तो आप सबको पता है, जब भोजन हमारे मुंह में जाता है, जिसे हम चबाने का काम करते हैं, उसी चबाते चबाते हमारे मुंह में एक लार उत्पन्न होती है। फिर एक लार के साथ साथ एक एंजाइम्स उत्पन्न होता है, जिसे टाइलन एंजाइम्स के नाम से हम जानते हैं, और ये एंजाइम्स उसी समय से क्रिया करना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये पूरी बॉडी में जो भोजन को पचाने का काम करते हैं वो एंजाइम्स करते हैं, इस बात का ध्यान रखिए, ठीक है। तो बॉडी में जो हमारे पेट में भोजन को पचाने का काम कर रहे हैं वो एंजाइम्स कर रहे हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो पाचन का जो अधिकांश भाग है वो हमारी बॉडी में आमाशय में जो है संपन्न होता है, यानी कि आमाशय में पूरा भाग जो भोजन का जो पाचन की क्रिया है वो आमाशय में कंप्लीट कंप्लीट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म में विषाणु जनित बीमारी से संबंधित है? तो यहाँ पर विषाणु जनित बीमारी संबंधित रोग कौन से हैं? पीलिया, जो कि चेचक से संबंधित है, चेचक से, और एड्स और रेबीज, ये चारों सॉरी अलग अलग हैं, पीलिया, चेचक, रेड्स, एड्स और रेबीज, जो कि विषाणु जनित बीमारी से संबंधित है। डेंगू रोग का वाहक है, डेंगू किसके द्वारा फैलता है? तो एडीज मच्छर। मलेरिया फैलता है एनाफिलीज मच्छर के द्वारा, एनाफिलीज मच्छर के द्वारा। लेकिन यहाँ पर डेंगू की बात कर रहे हैं तो डेंगू ध्यान रखिएगा एडीज मच्छर। ये क्वेश्चन 2003 रेलवे का एक एग्जाम हुआ था, उसमें पूछे जाने वाला बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है लेकिन डाउट बनता है। हम लोग को याद रहता है प्लाज्मोडियम, एनाफिलीज, ऐसे नाम याद रहते हैं जो सिर्फ मलेरिया से संबंधित हैं। एडीज जो मच्छर है वो डेंगू से संबंधित है, अब ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मलेरिया रोग किससे सम, किससे होता है? तो मलेरिया जो रोग है वो प्लाज्मोडियम फॉल्सीफेरम के माध्यम से फैलता है, होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, पक्षमाभ ऊतक प्राणियों के शरीर में कहाँ मिलते हैं? पक्षमाभ ऊतक होते हैं जिसे हम श्लेष्मा या सीलिया या फ्लैजिला इन नामों से भी जान सकते हैं, ऊतक के नाम से, जो हमारे श्वसनिका यानी गले के भाग में ये पाए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन हमारा जूलॉजी का पार्ट का है, यानी कि हमारे बायो सब्जेक्ट में जीव विज्ञान के विषय में प्राणी विज्ञान से संबंधित है और थोड़ा सा गहराई से लिया हुआ क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, धूम्रपान से होने वाला कैंसर। भाई धूम्रपान से सबसे ज़्यादा कैंसर होता है फेफड़ों का। कैंसर जो है फेफड़ों का कैंसर होता है, रोग है कैंसर, ठीक है। धूम्रपान से होने वाला रोग कौन सा है? तो कैंसर है, जो कि फेफड़ों के द्वारा होता है। विटामिन ए की कमी से दोस्तों ये तो आप बचपन से ही पढ़ते आ रहे हो कि विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग जो है वो होता है रतौंधी, तो इसको ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा, हमारे शरीर के किस अंग के द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है? ऐसा कौन सा, किस अंग के द्वारा, जैसा कौन से अंग में होता है जिसको अमोनिया से हम यूरिया में बदलते हैं, तो वो है यकृत। यकृत में सब प्रोसेस होती है, लीवर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त की जांच द्वारा किसकी उपस्थिति में मलेरिया की पहचान होती है? तो रक्त की जांच द्वारा किसकी उपस्थिति में, तो यहाँ पर आरबीसी लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया परजीवी जो कि प्लाज्मोडियम होता है उसकी पहचान की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह देखा गया है कि पाचन क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है, क्यों? बाहर की अपेक्षा आमाशय में अधिक तेजी से होती है, तो क्या होता है आमाशय में? आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता है, जिससे उसकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइम की क्रिया तेजी हो जाती है। सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाएगा, आसानी से मंथन हो जाएगा और जो है एंजाइम की क्रिया जो है तेजी से हो जाएगी, तेज हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस विटामिन की कमी से गांव से रक्त बहना नहीं रुकता? अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है, यहाँ पे जो गांव शब्द है वो थोड़ा सा रॉन्ग है, घाव है यहाँ पर, मिसप्रिंट हुआ है यहाँ पे। तो ये जो लिखा है गांव से, यहाँ है घाव से, ये देखिए आप घाव, डाउट क्लियर करिए। किस विटामिन की कमी से घाव जब होता हो जाते हैं तो रक्त का बहना बंद नहीं होता? तो विटामिन के, जिसको हम बोलते हैं प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन की कमी होती है, जिसके माध्यम से व्यक्ति का विटामिन के की कमी हो जाती है और व्यक्ति के यदि कहीं घाव हो जाता है तो रक्त कंटिन्यू बहता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूहों के द्वारा फैलने वाला रोग है, तो ऐसा कौन सा रोग है जो चूहों के द्वारा फैलता है? तो रोग का नाम है प्लेग। सबसे ज़्यादा बीमारी एक समय आया था प्लेग, जिसमें चूहों के द्वारा फैलने वाली बीमारी हुई थी। अभी प्रेजेंट में कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा कहर में चल रहा है। आप सभी से मेरा विशेष निवेदन है कि घर से निकलें तो मास्क लगा कर निकलें, और यदि आपका सामने वाला मास्क नहीं लगाए हैं तो उसे भी समझाएं, मास्क लगाने की सलाह दें, एक दो बार उसे कहें कि प्लीज़ मास्क लगाइए, उससे संक्रमण फैलने की संभावनाएं कम होगी, आपके द्वारा फैलने की संभावनाएं कम होगी, और हो सकता है कि आने वाले समय में जो लॉकडाउन लगने की स्थिति बन रही है वो रुक जाए। तो मेरा आप सभी से निवेदन है, मास्क लगा कर रखें, दूरी बना कर रखें, और जितना हो घर में रहें, क्योंकि गर्मी का मौसम पहले ही आ चुका है, अधिकांशतः लोगों का घर में रहना स्थगित होने वाला है, तो अन्यथा बेवजह बाहर ना निकलें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम, निम्न में से किस गैस की गन गहन गंध है, सॉरी, संलग्नता हीमोग्लोबिन से होती है? तो वो है सी ओ, जो गैस है, कार्बन मोनोऑक्साइड, जो कि हीमोग्लोबिन से संलग्न होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन समूह आपस में निकट रूप से संबंधित हैं? तो यहाँ पर मच्छर, मलेरिया संबंधित है, एनीमिया रक्तअल्पता से संबंधित है या लौह रोग से संबंधित है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस पेपर में पूछे जाते हैं जो दो जोड़े में बना के दे देते हैं कि आप आपस में ग्रुप देखिए कि कौन सा रोग किस बीमारी से संबंधित है। यहाँ पर डायरेक्ट आंसर दिया है मैंने, जैसे मरे मच्छर जो होता है वो मलेरिया से संबंधित होता है और एनीमिया जो रोग है वो रक्त अल्पता या रक्तअल्पता या जिसे हम बोलते हैं लौह रोग से संबंधित होता है या है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से रोगों का वह समूह जो मच्छरों से फैलता है, ऐसा कौन सा समूह होता है जो मच्छरों के द्वारा फैलता है? तो डेंगू मच्छर के द्वारा भी फैलता है, मलेरिया मच्छर के द्वारा फैलता है और चिकनगुनिया। ऐसे क्वेश्चंस कंपटीशन एग्जाम से पूछे जाते हैं, आईएमपी क्वेश्चंस हैं कि डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया, तो ऐसे रोगों के नाम आपको ध्यान रखना है कि जो सिर्फ मच्छरों से ही फैलते हैं और कोई दूसरा वायरस इनका नहीं है। मच्छर एक बहुत बड़ा वायरस बन जाता है, या तो यह समझ लीजिए अपन, या याद करने के लिए ध्यान रखना है, मच्छर ऑलरेडी सब जानते हैं कि तीन चार रोगों को फैलाते हैं, तीन रोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वायरस संक्रमण से होने वाला रोग कौन सा है? वायरस के द्वारा जो संक्रमण होता है उससे सब जुकाम होता है, और जो कोरोना वायरस है वो कोविड नाइन्टीन, नोबल नाइन्टीन के माध्यम से फैला है। जुकाम हमारे यहाँ कोविड का पहला स्टेज था, कई सालों पहले भारत में आया था, और अब ये स्टेज जो है फाइव स्टेज तक पहुँच गई है, जिसे अपन जुकाम के नाम से जान रहे हैं और प्रेजेंट में कोरोना के नाम से फैल रहा है। इसके वैक्सीन सब जगह हो जाएगी तो इसका जो डर है सबके प्रति कम हो जाएगा। लेकिन व्यक्ति भी कई अभी कुछ ऐसे पर्सनस भी हैं जो वैक्सीन लगवाने के लिए डर रहे हैं। डरिए नहीं, आपकी सुरक्षा के लिए सब जो है व्यवस्थाएं टीकाकरण किया जा रहा है, तो प्लीज़ इसका उपयोग लें और जितनी ज़्यादा मात्रा में हो सके वैक्सीनेशन करवाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निदान के पश्चात कोई डॉक्टर रोगी से कहता है कि उसके खून में हीमोग्लोबिन की कमी है, तो उस रोगी को आयरन की कमी को पूरा करने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए? यदि किसी व्यक्ति को, यहाँ पे एक ऐसा क्वेश्चन है जो आपको माइंड में किसी पेरेंट्स या किसी फैमिली में भी यदि ये क्वेश्चन सुनने में आता है तो अधिकांशतः में लगता है आपके ब्लड में हीमोग्लोबिन की कमी है। एक मात्रा आती है जो कि फीमेल्स में, महिलाओं में होती है ग्यारह से लेके तेरह तक और पुरुषों में होती है बारह से लेके चौदह तक। चौदह दशमलव कुछ पॉइंट होता है, फोर्टीन पॉइंट कुछ सिक्स, तो इतनी अप्रॉक्स होना चाहिए। लेकिन इससे यदि कम होती है तो आपको किस किस चीज़ का ज़्यादा घरेलू सेवन करना चाहिए? तो आंवला, हरी सब्जियां, हरे पत्तेदार सब्जियां, एग्जाम्पल पत्ते हरी जो है पालक हो गई, मेथी हो गई और पत्ता गोभी हो गई, इस टाइप से अनेकों जो वेजिटेबल्स आती हैं मार्केट में, ग्रीन वेजिटेबल्स, उनका सबका हमें सेवन करना चाहिए। और उसके बाद गुड़ गुड़ सबसे ज़्यादा जो है हीमोग्लोबिन को बढ़ाने वाला होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वाशियोकर नामक रोग किसकी कमी से होता है? तो ये रोग भी है, इसमें व्यक्ति का पेट अकेला फूलता है, बच्चों में अधिकांशतः ऐसी बीमारी देखने को मिलती है जिसमें पेट फूल जाता है और हाथ पैर दुबले पतले रह जाते हैं। तो ये जो रोग है ये हमारा प्रोटीन की कमी से ज़्यादा होता है, तो ध्यान देना है हम इस बात का। और इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा, विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी का नाम क्या है? तो विटामिन सी की कमी से सबको पता है स्कर्वी नामक रोग होता है। अब हम बात करेंगे किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। तो अभी मैंने ऊपर बताया था, यदि आपको घाव हो जाता है, कुछ हो जाता है, तो इस स्थिति में रक्त का थक्का नहीं जमेगा, तो वो होगा विटामिन के की वजह से। विटामिन के आपकी प्रोथ्रोम्बिन की कमी होगी और रक्त का थक्का जमने में बॉडी में प्रॉब्लम चली जाएगी, रक्त बहेगा, बहता रहेगा और हो सकता है आपका रक्त ना बह जाए कि हमें बाहर से कहीं अरेंजमेंट करना पड़े। तो बेहतर है कि आप विटामिन के से जुड़े हुए खाद्य पदार्थों का सेवन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ सब्जियाँ लिखता है, साथ ही गुड़ और आंवला हरी पत्तेदार सब्जियाँ खाने का सुझाव देता है, तो रोग यानी मरीज जो है किस रोग से पीड़ित होगा? ऐसे क्वेश्चन मैंने अभी दो बार डाउट क्लियर किया है। यदि आपको डॉक्टर बोल रहा है कि एक साथ गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियाँ खाना है, तो आप समझ जाइए कि आपको अंदर हीमोग्लोबिन की कमी है और हीमोग्लोबिन की कमी यानी कि रक्ताल्पता और रक्ताल्पता की कमी यानी एनीमिया रोग से आप पीड़ित हैं। ध्यान दीजिए। तो इस वजह से इस तरीके से आपको निपटने के लिए, सुझाव को ख़त्म करने के लिए, बीमारी को निवारण के लिए आपको गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना आवश्यक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ज्वर नियंत्रण में आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली औषधि क्या है? ज्वर के नियंत्रण में तो सबसे ज़्यादा लोग क्या करते हैं, हल्का सा बुखार आया, पैर हाथ पैर दर्द किए, उस कंडीशंस में पैरासीटामोल नामक एक जो दर्द निवारक है, इसका यूज हम लोग करते हैं आमतौर पर। तो पैरासीटामोल का नाम ध्यान रखना है कि पैरासीटामोल हम लोग यूज करते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे प्रत्येक आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। दोस्तों, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के एनुअल एग्जाम्स, वार्षिक परीक्षाएँ अगले महीने स्टार्ट होने वाली हैं, तो उनकी तैयारी के लिए भी मैं ऐसे प्रिपरेशन के लिए भी जिससे अच्छी तैयारी हो जाए दसवीं के और बारहवीं के विद्यार्थियों की, जिसमें बारहवीं में बायो विषय, बायोलॉजी विषय बच्चे कोचिंग से नहीं जा पाते हैं किसी कारणवश, तो उनकी तैयारी भी यूट्यूब के माध्यम से हो जाए। साइंस में भी बच्चे कई बार मैथ्स की कोचिंग ही करते रह जाते हैं और लास्ट में साइंस पढ़ेंगे ऐसा सोच करके जो नहीं पढ़ पाते हैं, उनके लिए भी मेरा सुझाव है कि आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए और यूट्यूब को देखते रहिए। तो इसमें मैं दसवीं एवं बारहवीं की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण वीडियोस अपलोड करूँगा जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, आपके एग्जाम्स के लिए सुविधाजनक होगी। इसलिए प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें आने वाली वीडियो जिससे आप तक आसानी से पहुँच सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों मेरा, प्लेग क्या है? तो प्लेग जो है एक जीवाणु जनित बीमारी है और यह बीमारी अभी नहीं, बहुत कई सालों पहले भारत में फैल चुकी है और इसके लिए भी बीमारी का जो है वैक्सीनेशन हो चुका था और अब व्यवस्थाएँ जो हैं, इलाज जो है सब कुछ संभव है। तो मेरा आप सभी लोगों से निवेदन है कि प्लीज़ मास्क लगाएँ और कोरोना को भगाने की कोशिश करें। मैं Rudresh Pandey और अब मेरी नेक्स्ट वीडियो जो होने वाली है वो क्लास टेंथ से रिलेटेड रहेगी, तो दसवीं के बच्चे तैयार हो जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you दोस्तों।